हलो वीवर्स डेली हिल टिप्स में आपका हादिग स्वागत है दोस्तों आज मैं जो टॉपिक लेके आएं हूँ वो है शहर्द में डुबे हुए आमले खाने के लाजवाब फायदे आमला के स्वासिलाबों के बारे में तो आपने सुना ही होगा लेकिन आमला के साथ शहर्द का सेवन कहीं अधिक स्वासिय वर्दक होता है साथ ही शहर्द में मिलाने से आमले का खत्ता स्वाद स्वादिष्ट हो जाता है शहर में आमला भीगोने से ना केवल आमला कई महीनों तक प्रिजर्व रहता है बल्कि उसके स्वासिलाब और स्वाब भी बचाता है आमला और शहर के सन्योजन से आप दोनों के स्वासिलाबों को फायदा उठा सकते हैं इसे बनाने के लिए एक जार को आदा शहर से भलें फिर उसमें आमला भीगो कर धकन को बन कर दें कुछ दिनों के बाद आप आएंगे बिलकुल घर में बनें मुरब्बे जैसे थोरी देर से मिक्षन के साथ नर्म आमला आएए इस वीडियो के माथियम से जाने शहर में भी ये आमले के अद्वत स्वासिलाबों के बारे में पहरा है बालों को बनाए हल्ली शहर और आमले के मिक्षन को बालों में लगाने से बाल सुन्दर, मुलायम और कहीं अधिक घने होते हैं साथ ही ये उपाय बालों को जिननी से बचाता है और कमजोर बालों को मसबूत बनाता है प्रभावी परिणाम पानिं के लिए आप अपने कंडिशनर को शहर और आमला के मिक्षन से बदल सकते हैं दूसरा है एजिंग के लक्षन को रोपता है आमला और शहर नियमित रूप से शहर दें भी ये आमला की एक चमच खाना आपको सदा जवा बनाए रखने में मदद करता है ये आपको जरूरी एनरजी प्रदान कर शरीर को फिर से जवा रखता है साथ ही चेहरे से जुरियां और फाइन लाइन को भी हटा देता है तो फ्रेंड्स देर किस बात की अगर आप फिर से जवा बनाए रहना चाहते हैं तो इस उपाइ को आज से ही शुरू कर दीजिए लीवर को मजबूत बनाए और पीलिया रोख के शहर में भी ये आवले को खाने से लीवर स्वस्त रहता है और इडिया ये इलाज में भी मदद बिलती है ये शरीर में संचित, पित, दोश और लीवर से विशाथ पदाप को दूर करता है जिससे की लीवर को प्रभावी धन से काम करने में मदद बिलती है फ्रेंट्स पाचन समस्याओं में लापकारी होता है आमला और शेहत का मिक्षन शेहत में भीगा आमला अपच और आजिडिटी का सबसे अच्छा उपाय है याद की भूग को बढ़ाने के साथ अहार के उचित पाचन में भी मदद करता है शेहत में भीके आमला और इसका मिक्षन पीने से कप्स और बावसीर से राहत मिलती हैं आस्थमा से बचाप शेहत में आमला खाने से आस्थमा, ब्रोंकायटीज और सांस संबंदी अन्य समस्याओं से राहत मिलती हैं अंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण ये उपाई फेफडों से विशाक पदाड़ और मुक्त कनों को हताने में मदद करता है इस तरहां फेफडों से रखते वाही काओं के उप संकूचन का कारण बन आस्थमा के अटाइक को रोपता है फेंट सर्दी खांजी और गले के संक्रमन को करे दूर शहर्द में भी ये आमला की एक बड़ी चमच खाने से सर्दी खांजी और गले में खराज से जल रहात मिलती हैं तुरंत रहात पाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा अद्रक करास भी मिला सकते हैं अपने एंटी इंटि इंफेक्टिव गुनों के कारण शहर्द और आमला सभी तहा के संक्रमन को दूर करता है फेंस शरीर से विशाग पादाट को बखा निकाले आमला और शहर्द से बना काड़ा शरीर से विशाग पादाट निकालने के साथ साथ हानिकारक मुक्त कनों को हटाता है इससे वजन बनने और इन्य स्वास्ति सम्बंदी समस्याओं का जोकिम खत्म होता है यह मित रूप से सुभार के समय काड़ा पीनी और शहर में भीगा आवला खाने से आन्तों और खून से सभी विशाइक पदार दूर हो जाते है तो फ्रेंड्स यह था शहर में डुबे हुए आवले खाने के लाजवाब फायदी आप भी इनको खा कर फायदा उठा सकते हैं थांक्स पर वाचिन इस वीडियो थांग्स भिए ट्सक्रीब और चनल थांक्य। थांक्य। घ्याइ